हलो यूट्यूबर्ज एंड वेल्कम बैक तो एनादर एपिसोड आफ एम्जेड लर्निंग और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे के आप अपनी किसी भी external hard drive या USB को without third party software कैसे password protect कर सकते हैं मैं हमेशा अपने viewers को यही recommend करता हूँ कि अगर आप किसी किसम का sensitive data किसी external hard drive specially USB drive में मुंतक्यल कर रहे हैं तो उसको हमेशा password protect रखें तो अपनी किसी भी external hard drive या USB को password protect करने के लिए उसे अपने computer की USB port में लगाएं और go menu से utilities folder में जाएं और disk utility की app पर double click करके उसे launch करें अब यहाँ पे sidebar में external के नीचे अपनी जिस USB या hard drive को आप password protect करना चाते हैं उसको select करें और इस erase बटन पे click कर दें अब format के drop down menu से macOS extended journal encrypted को select कर लें या फिर apple का new file system apfs encrypted पर click करके उसे select कर लें अब इस password field में जो भी आप अपनी hard drive या USB का password रखना चाते हैं उसे type करें अपने उसी password को नीचे वाली field में दुबारा type करके verify करें अगर आप चाहें तो इस जगा पे अपने password की hint type कर सकते हैं otherwise इसको as it is रहने दें और choose पे click कर दें यहाँ पे अब इस erase बटन पे click कर दें अगर आप इस process की detail को देखना चाते हैं तो short details बटन पे click करके आप ये details देख सकते हैं ये process थोड़ा time लेगा depend करता है आपकी USB या hard drive की read android speed पर जैसे ही ये process complete हो आपके सामने operation successful का message display हो जाएगा अब आप इस done button पे click कर दें और अगर चाहें तो इस disk utility की window को भी close कर दें इस finder की window को भी close कर दें अब आपकी USB या hard drive password protect हो चुकी है अब अगर आप चाहें तो इसमें अपना कोई भी secret या confidential data copy कर लें जब आप अपना data copy कर चुके हैं तो इ इस USB ये external hard drive को आप eject कर दें मैं चुके अपना sensitive data password protect USB में copy कर चुका हूँ इसलिए extra security को मदे नजर रखते हुए मैं इसको अपने computer से भी delete कर देता हूँ अब जब भी आप दुबारा अपनी इस password protect hard drive या USB को अपने computer की USB port में लगाएंगे उस तक रसाई हसल करने के लिए मुझसे उसका password मांग रहा है अगर आप अपनी finder window की sidebar में भी जाकर देखें तो ये finder window की sidebar में भी display नहीं हो रही और इस तक रसाई हासल करने के लिए हमें इसका password type करना पड़ेगा चलिए इसका password type करते हैं और इस unlock button पे click कर देते हैं अब आप देख सकते हैं कि जैसे ही password type करके इसे unlock किया ये आपकी finder की sidebar और desktop दोनों पर जाहर हो गई है अब अगर हम चाहें तो इस पर click करके इस USB के अंदर जा सकते हैं और अपने secret data तक रसाई हासल कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको like करें और दिल ख हम अपने channel पर लेकर आते रहते हैं mobile, computer और IT से related मज़े मज़े की वीडियो और हमेशा रखते हैं आपको up to date अब तक के लिए इतना ही वीडियो देखने और अपना कीमती time देने का बेहाच शुकरिया मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए Allah हाफिज